Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter introduction to trigonometry का सम, जो कि सीबीएसई के द्वारा 2020 में पूछा गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सम में प्रूव करना है कि one plus cot square theta upon one plus cosec theta cosec theta के इक्वल। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ लिख लेता हूँ उसको जो मुझे गिवन है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ लेफ्ट हैंड साइड में मुझे मालूम है कि one plus cot square theta upon one plus cosec theta. तो देखिए, हम जानते हैं कि कॉट स्क्वायर थीटा जो है वो इक्वल होता है cosec square theta minus one के। तो इसी का मैं यूज़ करूँगा यहाँ पर। तो मैं इसको रीराइट कर लेता हूँ कि वन प्लस इसको मैं लिख सकता हूँ कि cosec square theta minus one और यहाँ अपॉन में है वन प्लस cosectheta. अब देखिए, ये जो हमारा न्यूमरेटर है इसमें मैं आइडेंटिटी पुट कर सकता हूँ। ये है a square minus b square, तो ये होता है ए प्लस बी ब्रैकेट में और ए माइनस बी। तो इसको मैं किस तरह से यूज़ करूँगा, देखिए जैसे कि यहाँ पर वन लिखा है तो मैं वन का स्क्वायर लिख सकता हूँ, इससे वन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं इसको रीराइट कर लेता हूँ कि वन प्लस इसको मैं लिख सकता हूँ cosecθ का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है, और अपॉन में है वन प्लस cosecθ. अब ये इस फॉर्म में लिखे मैं a square minus b square, तो मैं इस फॉर्म में लिखूंगा इसको a plus b a minus b. तो मैं इसको रीराइट करता हूँ दोबारा से कि one plus cosec theta plus one और cosecθ माइनस वन और अपॉन में है वन प्लस cosecθ. तो यहाँ पर हम देखें तो cosecθ प्लस वन या वन प्लस cosecθ एक ही बात है, तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे क्योंकि ये दोनों मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में है, तो इसलिए कट सकते हैं ऊपर नीचे। तो अब हमारे पास जो बच जाता है वो बचता है one plus cosec theta minus one. अब यहाँ पर देखिए एक माइनस का वन है और एक प्लस का वन है, तो प्लस वन और माइनस वन आपस में कैंसिल हो जाते हैं, तो हमारे पास सिर्फ बचता है अब cosecθ. तो cosecθ ही हमें प्रूव करना था। अगर हम देखें यहाँ पर क्वेश्चन में, ये देखिए यहाँ पर हमें cosecθ प्रूव करना था, तो यहाँ पर हमारा cosecθ जो है वो प्रूव हो चुका है। अब करते हैं इसका सेकंड पार्ट। अब देखिए इसके सेकंड पार्ट में हमें यहाँ दिया हुआ है कि टेन की power four theta plus tan square theta equal to हमें प्रूव करना है सेक की power four theta minus sec square theta के। तो इसमें मैं लेफ्ट हैंड साइड को ही यूज़ करता हूँ और इसको इसके बराबर लेकर आऊँगा। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लिख लूँगा पहले टेन की power four theta plus tan square theta. तो इन दोनों में से अगर हम देखें तो हमें टेन स्क्वायर थीटा कॉमन मिल जाता है, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि टेन स्क्वायर थीटा कॉमन आ गया और यहाँ पर बचा टेन स्क्वायर थीटा ब्रैकेट में प्लस इधर से तो पूरा कॉमन आ चुका है, तो इधर से बचा सिर्फ वन। अब जैसा कि हम जानते हैं टेन स्क्वायर थीटा जो है वो इक्वल होता है Sec square theta minus one के। एक तो हम इसका यूज़ करेंगे और दूसरा हमें ये भी मालूम है one plus tan square theta जो है वो सेक स्क्वायर थीटा के इक्वल होता है। अब देखिए यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा है तो इसकी जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ, sec square theta minus one. तो मैं लिख लेता हूँ कि sec square theta minus one और उसके बाद tan square theta plus one है, ठीक है, तो या one plus tan square theta बोले या tan square theta plus one बोले, एक ही बात है। तो ये होता है सेक स्क्वायर थीटा के, तो इट मीन्स मैं इसको यहाँ पर लिख सकता हूँ कि सेक स्क्वायर थीटा। अब देखिए इस कंडीशन में मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ इसको, ठीक है, क्योंकि अगर इस तरह से लिखा हो ए बी प्लस सी तो हम ए को बी से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ए को सी से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। और अगर बीच में माइनस हो तो फिर माइनस आ जाता है, यहाँ पे माइनस का केस है तो यहाँ माइनस लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सेक स्क्वायर थीटा को सेक स्क्वायर थीटा से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये बनेगा सेक की पावर फोर थीटा, और सेक स्क्वायर थीटा को माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये बनेगा माइनस सेक स्क्वायर थीटा। तो आप जरा क्वेश्चन की तरफ चलें, देखिए हमें यही प्रूव करना था कि सेक की power four theta minus sec square theta, तो यही हमारे यहाँ पर आ गया है। तो लेफ्ट हैंड साइड और यहाँ राइट हैंड साइड यहाँ एक दूसरे के इक्वल आ गई है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ये आर एच एस जो है वो प्रूव हो गया है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। इसी तरह के बहुत से क्वेश्चन क्लास टेंथ के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।